भारत में बहुत से कार इंथुजियास्ट हैं जो गाड़ियों के अंदर बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं। उनके बीच किसी लग्जरी कार का टॉपिक भी डिस्कशन के लिए अहम होता है। वैसे तो भारत के अंदर कार को मशीन के रूप में नहीं देखा जाता। कार हमारी ज़िंदगी का अभिन्न अंग होती है, बिल्कुल हमारे दूसरे घर के जैसे। पर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी कार को सही से मेंटेन नहीं कर पाते। उनके लिए मेंटेनेंस का खर्चा करना बहुत ज़्यादा होता है। उसी में लग्जूरियस कार को मेंटेन करना यानी हाथी को पालने से भी बढ़कर होता है, जिसमें सस्पेंशन फेल्यूर, ई सी एम का रिपेयर ना हो पाना, कार का प्रॉब्लम डायग्नोज ना हो पाने की वजह से बहुत से लग्जूरियस कार बायर्स इन्हें रास्तों पर छोड़ देते हैं। ऐसी बहुत से अबॉन्डेंट गाड़ियाँ दिल्ली, मुंबई, चेन्नई जैसी मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के अंदर अक्सर देखने को मिलती है, जिनकी कंडीशन बद से बदतर हो जाती है, जो रिपेयरिंग और रिस्टोरेशन से बहुत आगे निकल जा चुकी होती है। इनके रिस्टोरेशन और रिपेयरिंग के खर्चे के अंदर नई चमचमाती कार आ सकती है। तो आज के इस वीडियो में हम अबॉन्डेंट लग्जूरियस कार को देखने वाले हैं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर इस बेंटली कॉन्टिनेंटल फ्लाइंग स्पर को बहुत दिनों से इस हालत में छोड़ा गया है। इस खूबसूरत कार को इस कंडीशन में क्यों छोड़ा गया है ये तो पता नहीं। गाड़ी को बहुत से दिनों तक पुलिस कंपाउंड के अंदर रखा गया था। ऐसा कहा जाता है कि इस गाड़ी को चोरों ने इस्तेमाल किया था। इसी केस के चक्कर में एक बहुत ही यूनिक एक्सपेंसिव कार कचरा बन गई है। बेंटली की कॉन्टिनेंटल फ्लाइंग स्पर एक full size luxury sedan car है जो अपने अल्ट्रा लग्जूरियस कंफर्ट के लिए पहचानी जाती है। ये गाड़ी भारत में अभिषेक बच्चन, अक्षय कुमार, युवान पूनावाला, शिल्पा शेट्टी जैसे बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ के पास है। भारत में इस गाड़ी की on road prices three point five crore rupees तक जाती है। मर्सिडीज़ की एस क्लास सेडन सबसे top of the line car है। ये जर्मन कार बहुत से businessman, high profile V I Ps, celebrities के काफिले के अंदर गाड़ी को अक्सर देखा जाता है। यहाँ पर Mercedes S three fifty abandoned condition में है। इस वाली एस थ्री फिफ्टी को ओनर ने रोड साइड कहीं पर पार्क किया है। गाड़ी तो ऐसी खड़ी है जैसे मानो अपने मालिक का इंतजार कर रही हो। गाड़ी का एयर सस्पेंशन फेल हो चुका है और गाड़ी की बॉडी रस्टिंग होने लगी है। Mercedes Benz S class three fifty की on road prices two point five crore rupees तक जाती है। ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर की Land Rover Range Rover Evoque सबसे ब्यूटीफुल गाड़ियों में से एक है। यहाँ पर दिल्ली पुलिस कंपाउंड के अंदर ये गाड़ी खड़ी है जो वी I P number plate के साथ है। इस गाड़ी पर शायद कोई केस चल रहा है। गाड़ी के ऑन रोड प्राइजेस सत्तर से अस्सी लाख के बीच में है।
इस लग्जरियस रेंज रोवर को महाराष्ट्र के अंदर अबैंडन्ड हालत में पाया गया है। ये वाली Range Rover S F V green colour में है, जो कि ये गाड़ी का तीसरा जनरेशन है। शायद गाड़ी के एयर सस्पेंशन के खराब होने की वजह से इसे यहाँ पर छोड़ा गया है। एयर सस्पेंशन को रिपेयर करने का खर्चा बहुत होता है। बहुत बार गाड़ी का सेकंड या फिर थर्ड ओनर जिन्होंने इस गाड़ी को सस्ते में लिया है उसे ये खर्चा बहुत लगता है और उसी के कारण गाड़ी का सेकंड या फिर थर्ड ओनर इसे अबैंडन्ड हालत में रास्तों पर छोड़ देता है। यहाँ पर केरला के पुलिस स्टेशन कंपाउंड के अंदर होमर एच टू और जैगवार कार अबैंडन्ड हालत में है। इसमें हमर एच टू पर रैश ड्राइविंग का केस है। गाड़ी बहुत ही अच्छी कंडीशन में है, पर गाड़ी के ओनर की सज़ा इस हमर एच टू को भी मिली है। जैगवार एक्स जे पर भी उसी टाइप का कुछ केस दर्ज है। हमर एच टू अब भारत के अंदर नहीं बेची जाती, पर तब उस वक्त इस गाड़ी की एक शोरूम प्राइजेस अस्सी लाख रुपीस थी, जबकि जैगवार एक्स जे एक से दो करोड़ रुपीस के बीच आती है। इंपोर्टेड कार के स्पेयर पार्ट्स ना मिलने की वजह से कई बार उन्हें उनके ओनर्स अबैंडन्ड कंडीशन में छोड़ देते हैं और इन लग्जरियस और एक्सपेंसिव कार को अबैंडन्ड कंडीशन का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर ऐसे ही एक रेंज रोवर है जो बहुत ही बेहतर कंडीशन में है। गाड़ी का यह मॉडल प्रीवियस जनरेशन का है। यहाँ पर बी एम डब्ल्यू की लग्जरियस सेडन सेवन फिफ्टी इस गाड़ी को अबैंडन्ड कंडीशन में छोड़ा गया है। गाड़ी की कंडीशन बहुत ही सही लगती है। गाड़ी के टायर्स को देखकर यह पता चलता है कि गाड़ी को बहुत दिनों तक नहीं चलाया गया है, शायद मेंटेनेंस की वजह से इसे इस हालत में छोड़ा गया है। तो दोस्तों यही थे वो कुछ अबैंडन्ड कार्स। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में तो बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।